मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में यूट्यूबर एल्विश यादव की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। मनी लॉन्ड्रिंग का और सांपों की तस्करी का मामला आपस में इंटरलिंक्ड है। इस पूरी मुहिम की, इस पूरी चीज़ों की शुरुआत होती है आज से कुछ महीने पहले, जब एक एनजीओ ने स्टिंग ऑपरेशन किया था और एल्विश और उसके साथियों की सांपों की तस्करी जैसी चीज़ों में संलिप्तता का खुलासा किया था। उसके बाद नोएडा पुलिस ने नोएडा के सेक्टर पाँच में रेड मारी थी और उसके बाद पाँच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया था, जिसमें एल्विश के साथी भी शामिल थे और उनके साथ-साथ कई सांप भी बरामद हुए थे, जिसके बाद जो है वो उनके ऊपर मुकदमा लिखा गया वन जीवन अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा नौ, उनतालीस, उनचास, पचास और इक्यावन के तहत। और उसी के बाद ईडी ने भी अपनी जो सक्रियता थी इस मामले में तेज कर दी और पीएमएल यानी प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी दर्ज किया। एल्विश यादव अपनी लग्जरी लाइफस्टाइल, विदेशी दौरे और साथ ही साथ विदेशी फंडिंग के लिए ईडी दफ्तर में लगातार बुलाए जाने लगे। पहली बार जब एल्विश यादव को समन जारी हुआ तो एल्विश यादव ईडी के सामने पेश नहीं हुए और उन्होंने हवाला दिया कि वो यूके में थे। उसके बाद जुलाई में जब दूसरी बार समन जारी हुआ तो एल्विश यादव Lucknow के जोनल ऑफिस में आए और तकरीबन ईडी के जो आ, आ, अधिकारी थे, अफसर थे, उन्होंने एल्विश यादव से इस चार दीवारी में नौ घंटे बातचीत और सवालात किए। नौ घंटे की जो बातचीत थी उसके बाद भी ईडी के अफसर एल्विश यादव के जवाब से संतुष्ट नहीं हुए। कहा यह जा रहा है कि जिस तरह के सबूत नोएडा पुलिस को मिले उसकी पूरी रूपरेखा से एल्विश यादव के जवाब तालमेल नहीं खा रहे थे, जिसके चलते ये कयास लगाए जा रहे थे कि पिछली मुलाकात के बाद एल्विश यादव को जल्द ही ईडी के सामने दोबारा से पेश होना पड़ेगा। और आज वो दिन है जब ईडी ने एल्विश यादव को दोबारा से Lucknow जोनल ऑफिस में तलब किया है, लेकिन एल्विश यादव यहां पर आज नहीं पहुंचे हैं। मिल रही जानकारी के अनुसार आपको बता दें तो एल्विश यादव ने मेडिकल रिपोर्ट लगाई है और एल्विश यादव आज आने से इनकार कहीं ना कहीं करते हुए नजर आ रहे हैं। तो कुल मिला के एल्विश यादव की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ती नजर आ रही हैं। नौ घंटे की पिछली बार मुलाकात बातचीत हुई थी और उस बातचीत के बाद जो जानकारी सूत्रों के मुताबिक मिली थी उसमें ये बताया गया था कि ईडी के अफसरान ने एक ब्यौरा तैयार करके दिया है और उस ब्यौरे में सारे सवालात मेंशन हैं जिसके जवाब एल्विश यादव जो है वो सही ढंग से नहीं दे पाए हैं, जिससे ईडी संतुष्ट नहीं है। तो आज वो दिन था जब एल्विश यादव को दोबारा तलब किया गया, लेकिन एल्विश यादव ईडी के Lucknow जोनल ऑफिस नहीं पहुंचे। अब देखने वाली बात यह होगी कि ईडी के सामने एल्विश यादव कब पेश होते हैं और किस तरह से अपने ऊपर लगे आरोपों का, अपने ऊपर जो उनके ऊपर सवाल उठ रहे हैं उसका कितनी बखूबी से जवाब देते हैं।